हेलो गाइज वेलकम बैक टू आर एनलसेज वीडियो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि फ्राइडे को भी हमारी मार्किट में कहीं न कहीं बुल्स जोते हो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहे और काफी दिनों के बाद एक क्लियर ट्रेंड हमें एक क्लियर मुमेंटम हमें इंट्राडे में मार्किट के अंदर देखने को मिल गया तो अब दोस्तों जैसे कि प्रिवेस में आपको अपनी हर वीडियो में बताता हुआ आ रहा हूं कि मार्किट को आप नेगिटिव साइड के लिए बिलकुल भी नहीं देखेंगे तो और उसका एक इंडिकेशन हमें में फ्राइडे को भी मिल चुका है तो अब मार्किट में हमारे एक नए वीक के लिए क्या रहनीती रहनी चीए और जैसा कि नया मंत चाल हुआ है तो हमारा मार्किट इस मंत में क्या हमें डिरेक्शन दे सकता है तो इन सब चीजों की बाते मैं आप सो इस वीडियो में करने वाला हूँ वीडियो को दोस्तों बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब जब तक इस लेवल पे नहीं आता थोड़ा सा एक बुलिश मोमेंटम हमें मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है एक जो रिवर्सल अपॉर्चुनिटी है वह कहीं नहीं के पास हम ढूनने की कोशिश करेंगे बट अभी मंडे के लिए जो हमारी रननीती रहने वाली दोस् सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस दोनों ही एरिया बनते वे दिख रहे हैं कहीं जो बुल्स और बेर्स हैं वो दोनों इसी रेंज के आसपास कल फाइट करेंगे और कल अगर मैं आप से ग्लोबल क्यूज की बात करूं तो ग्लोबल क्यूज को भी आप क्लियर ली देख पाएं कि हमारी मार्केट एक साइड़ेजों ऑपनिंग हमें देगी और साइड़ेज ओपनिंग के बाद मर्केट हमारा एक मोमेन्टम देती है और कहीं न कहीं एक IMPORTANT LEVEL जो कि 17700 का IMPORTANT 2018 वो ब्रेक होता है तो कहीं न कहीं आपको एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी निफ्टी के अंदर फाइंड हो सकती है और एक अच्छा खासा मोमेंटम आप अपने टार्गर जो हो वन इस्टू टू का रहा के निफ्टी में चल सकते हो दोस्तों अब आते हैं हमारे अगल देखेंगे तो बैंक निफ्टी में भी जो प्रीवेसली एक सपोर्ट के एरिया थे आप देख पाएंगे यहां पर भी सपोर्ट का एरिया था वह एक रेसिस्टेंस का एरिया बन गया और कहीं न कहीं हमारा बैंक निफ्टी एक काइंड ऑफ इन्वर्टेड हैं शोडर का पैटन भी बना रहा था और उसका एक ब्रेक आउट स्टेंडिंग जो की दो परसेंट का सिर्फ इंट्राइडे का मुव था उसके साथ ब्रेक आउट मिला है तो कहीं न कहीं है बैंक निफ्टी में मैं जैसा कि आपसे अपनी हर वीडियों में कहता हुआ आ रहा था कि सपोर्ट जो नहीं जो कि आप देख पाएंगे आपका नियर्ली आराउंड से ट्रेटी सिक्स थाउजन नाइन रेट के आसपास के लेवल बनता हुआ दिख रहा है और अगर कल कहीं न कहीं हमें फ्लैट ओपनिंग देखने को मिलती है तो कोई भी हमें कैसी किस तरीके की भ वापस से बैंक निफ्टी में एक अच्छी खासी रैली हमें देखने को मिल सकती है तो दोस्तों जेती है हमारी इंडेक्स के अनेलिसिस कोई रॉकेट सैंस नेलिसिस दोनों ही साइड में कम्प्लीटली पॉजिटिव साइड की अनेलिसिस लेके आयों आपके लिए और कोही करूँ उसके बाद यहां प्राइस की बात करेंगे हमें आपको क्या करना है आप देख पाएंगे तो कहीं न कहीं मार्केट में एक अच्छा स्ट्रॉंग बुलिश मोमेंटम आया तो कहीं न कहीं वापस से यह स्टॉक में अपने पैटन करा जिसको आप इन्वर्स कपेंड करने की कोशिश करनी चाहिए और एक इन्वर्स कपेंड हैंडल का पैटन आपको देखने को मिल चुका है और कल अगर आपको एक इंपॉर्टेंट लेवल जो कि आपका 112.5 का लेवल है इसका ब्रेकाउट देखने को मिलता है तो कहीं न कहीं आप मार्केट के अंदर जो करने कहीं न कहीं न कहीं वनन्डूर टॉर्टिंग रहने वाला है और सेकंड टार्गेट दोस्तों मैंसे रिष्की ट्रेडर्स को ही सज़ेस्ट करूँगा कि कहीं न कहीं एक बबाद कि छिद्वका के चले वरना सेव ट्रेव करको के अपना अचीव करके कम्प्लीट का कई जबिए को समझे कोशिश करिए कि कही न करिए कि मार्ट नइक कप रेंदेंटम मनाया एक तरेंडट रियंडल को मनाने के बाद e brought अच्ण आप न करेंड को मिला भी त्रॉम वालियूम ठीक है एक स्ट्रोंग वालिट वालियूम के साथ आपको को और कलम हमें इसका ब्रोंते को मिलता है कर इन धे दिन किस में झूलकूल भी ग्रेवीं करूँघ क्रेंक इसे크त्रिक सेट करूँ लिए ने-धर में ट्रेड इंदर नेगतर फ्रेड़ी यू सकता है ऐसी हाई probability हो जाएगी तो अगर कली मेरे ब्रेक करता है 1672 के लेवल को तो मैं कहीं ने कहीं इसमें अपनी एंट्री जो है वो डिरेक्ली एक्जीक्यूट करके चलूँगा जिसमें जो मेरे अगरे अगरे जो कि आपका इंदरप्रस्त के लिमिटेड दोस्तो आईजील की बात में आप से करूँगा तो आईजील में आप देख पाएंगे तो कोई भी मुमेंटम गों आपको देखने को नहीं मिल रहा अगर मैं आपको एंशी wino की बात करूँ तो थोड़ा सा एंशीक्टर छिप्र में इश्य सेक्टर की देखने को मिल रहा तो अगर कल कहीं न कहीं एक inverted head and shoulder का breakout आपको देखने को मिलता है तो वह move आपको intraday में अचीव हो सकती है और कहीं न कहीं आप जो अपना target है वह intraday में बहुत अच्छा कासा लगा के चल सकते हो जिसमें आप जो अपनी buying है वह 381 के level पे लगा के चलेंगे जिसमें stop loss हो है दो सेविन के level पे लगा के चल सकते हों तो दोस्तों अब आते हैं हमारे कल के आखरी स्टॉक पर जो कि मैं आपके इंट्राइब के लिए लेकर आएं वह आपका फार्मा सेक्टर्स का हैवी वेटेड स्टॉक संफार्मा हम संफार्मा में दोस्तों कोई इस नहीं है फार्मा सेक्टर कहीं अपकर एक साइट मुमेंटम दे रहें तोकहीं आपका साौर्मा VY एक kind of symmetrical triangle pattern हमें दिखा रहा है और कहीं न कहीं फार्मा सेक्टर्स हमारे एक साइडवेज मुमेंटम दे रहे हैं तो उसकी विए से मैं कहीं न कहीं संग फार्मा में आपके लिए नेगेटिव साइड के लिए भी लेकर आयों यह स्टॉक जिसमें आप बाइंट जो अपनी वह इनिशेट करके चलेंगे 917 के लेवल पे और जो आपका स्टॉप लोस है वह 913 के लेवल पर लगा के चलेंगे जिसमें टार्गेट की बात करो तो फॉस्ट आर्गेट आपका 925 कि लेवल पे रहने वाला है और जो आपका सेकिंड तर्गेट है वह 930 गे नियर रावंड रखके चल सकते हो नेगेटीव साइड के क Datuk इसमें आपको जो stop loss है वो stop loss 909 के लेवल पर हैने वाला है और टार्गेट की बात करूँ तो फर्स्ट आर्गेट आपका 898 करेने वाला है और जो आपको सेकंड टार्गेट है वह आप 895 के निर आराउंड रखके चल सकते हो तो दोस्तों यह ते हमारे आज आज के इंट्रादे स्टॉक्स आई होप आज के हमारे वीडियो पसंद आए होगी अगर आपको दुस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और आपको हमारे टेलीग्रम चैनल पर जुढना है जिसमें हम लाइब मार्केट के अपडेट्स देते रहते हैं तो उसकी लिंक मेंने नीचे डिस्क्रिशन में दे रखिए आप उस पर क्लिक करके जॉइन हो सकते हो तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगली वीडियो में थेंक यू सो मच